बिग्ना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा महादेव को निकलने के बाद मुझे इतनी गलानी हुई कि मेरा सारा शरीर जुला सुठा और इसी लिए मेरे इस स्वरूप का नाम ही पड़ा देवी धुमावदी देवी धुमावदी, मेरी महाविद्या धुमावदी, संसार में प्राणियों को उनके बुरे कर्मों का फल देने, उन्हें पीडा देकर दंडित करने आकाल, महामाली, कलेश, दरद्रता आधी उत्वन करती है देवी लक्ष्मी की बड़ी बेहन जेष्ठा भी इनी का बड़ा रूप है हाँ उचित है, माता जेष्ठा से तो मैं भी परिचित हूँ माता माता, हमें बताने की क्रिपा करें कि आपके इस रूप की पूजा से आपके उत्तम भक्तों को कैसा सुफल प्राप्त होता है देवी धुमावती जिनसे प्रसन होती, उसे संसार में समस्तुक, यहां तक की मोक्ष भी प्राप्त होता है प्राप्त होता है माता, पृत्वी, सूर्य, प्रकृति, भूवन, मृत्यू और सभी प्राणियों को उनके जीवन में भी और मृत्यू की उप्रांद भी उनके कर्मों का उचित्फल प्राप्त होने का अर्थ यही है ना कि अब स्रिष्टी में पूर्णता आ चुकी थी पूर्णता और संतुलन में बहुत बड़ा भेद है गणिश तुम्हारी क्या माननेता है क्या तुम्हारे अनुसार श्रिष्टी अभी संतुलत है मैं नेवी धुमावती के रूप में पाक्षपात रहित न्याय के लिए प्रसिद हुई मैं मनुष्यों को उनके बुने कर्मों के लिए दंडित तो कर रही थी केंदू के ये उचित नहीं था कि मैं उन्हें उचित मार्क पर चलने के लिए भी प्रेजित करूँ क्योंकि यदि किसी से एक भूल हो गई तो इसका अर्थ ये नहीं है कि वो मनुष्य बुरा है बुराई को त्याफ कर अपने भीतर सुधार लाने का एक अफसर तो सब को प्राप भूना ही चाहिए और कभी-कभी मनुष्यों को सुपत पर लाने के लिए मुझे उनके भ्रांदियों को नश्ट करने है तू शत्रू बुद्धी नाश्नी बन कर उश्रोत को ही नश्ट करती है जहां से प्राणी अनुचित शब उच्चानेत करता है शत्रू बुद्धी नाश्नी? मैं समझा नहीं माता अवश्य समझोगे गणेश किन्तु उसके पूर्व तुम्हे मेरी अश्टम महाविद्या स्वरू देवी बगला मुखी से परचित होना होगा देवी बगला मुखी? आपकी अश्टम महाविद्या स्वरूप माता? हाँ गडेश! संतान को जन देने मातर से ही माता पिता के कारे पूर नहीं होते अपने देवी दुमावती स्वरूप में मैं अपनी संतानों को उनके बुरे कर्मों के लिए दंडित अवश्य कर रही थी किन्तु उन्हें अच्छे संस्कार देना भी मेरा ही दायत्म है गणेश हाँ माता जैसे मेरी मा के रूप में आपने मुझे सदैव सुपत पर चलने की प्रेणना दी मुझे सदैव अच्छे संसकार सिखाए हाँ गणेश तो हम सभी को ये भी बताओ कि किसी को अच्छे संसकार कैसे सिखाए जाते है बात के लिए छोड़ा हुआ कारे कभी पूर नहीं होता लक्ष प्राप्ति के लिए तो अनेक चुनोतियों से संघर्ष कर उन पर बिजे पानी होती है पुत्र उसके बिना कभी सभलता प्राप्त नहीं होगी और चुनोतियां तो खठिनाईयों का रूप लेकर ही प्रस्तुत होती है खठोर साधना से साथ कर ही उन्हें सरल बनाया जा सकता है पुत्र इतना स्मरण रखना पुत्र जो स्वयम को पैचानने में असमर्थ हो जाते हैं वो जगत में अपनी कोई पैचान नहीं बना पाते उसे उचित ज्ञान दे कर माता हाँ गड़ेश जिस प्रकार अपने देवी पारवती रूप में मैंने तुम्हें अच्छे संसकार और ज्ञान दिया उसी प्रकार अब मैं अपने देवी बगला मुखी स्वरूप में समस संसार को गूर ज्ञान देने के इच्छुक थी ज्ञान मात्र बहुते ज्ञान तक ही सीवत नहीं है मैं तो उन्हें वो ज्ञान भी देना चाहती थी जो उन्हें भगवान से जोड़ सके उन्हें जीवन का उद्देश समझा सके, उन्हें औशदियों का ज्ञान दे सके, ताकि वो स्वस्थ रहे, क्योंकि स्वस्थ तन में ही, स्वस्थ आत्मा का वास होता है. तो माता, आपने मा बगला मुखी का रूप लेकर सभी को ये ज्ञान सिखाया? मात्र उतना ही नहीं, गणेश. मेरे इस रूप में संसार में प्रकट होने के पीछे एक बहुत बड़ा कारण है. कारण? माताब, क्या है वो कारण? एक असुर, त्रेखो! त्री खुर्णामा कसुर्ण। अरे व्रथामती, क्या हुआ? कुछ दिखाए दिया क्या? नहीं दिखाए दिया! अर्थात क्या दिखाए देना चाहिए मुझे? यही कि हमारे स्वामी की तपस्या संपन हुई की नहीं? नहीं, नहीं हुई दुर्मुखा! स्वामी अब तक अपने तप में लीन है! और इतने समय से उनके तप के संपन होने की प्रतीक्षा में इस निर्जन स्थान पर स्थ है हम! क्यात नहीं और कितने समय तक ऐसे ही रहना होगा हमें! ओम प्रम्देवायनमहा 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 अम् प्रम्देवायनमहा ओम् प्रम्देवायनमहा ओम् प्रम्देवायनमहा अरे व्रथामती देखकर नहीं गिर सकती थी क्या दुर्वुखा तुम देखकर खड़ी नहीं हो सकती थी क्या गिरा दिया मुझे एक तो तब से स्वामी की तपस्या संपन ना होने के कारण इतनी चिंते तुम है और अब तो गिरकर आहत भी हो गई व्रथामती वो स्वामी है हमारे अब जहां वो रहेंगे हम वही रहेंगे ना तनिक कल्पना करो जब स्वामी को ब्रह्मदेव का वर्दायम प्राप्थ होगा तो कितने शक्तिशाली हो जाएंगे वो है ना स्वामी की चाटुकार सेविका कब होगा यह कब बनेंगे वो शक्तिशाली इतना दीर्ख समय हो गया उनका तब संपन ही नहीं ओरा अब चाटुकार हूं तो अपनी स्वामी की न और वैसे तुम भी तो यहीं स्थित हो तबसे इसी लोग में न कि जब स्वामी को परहुए स्वा्यक कैने उमठी तो हमती ओम्प्रह्मदेवायन महा ओम्प्रह्मदेवायन महा अम् ब्रह्म् देवा यदो आ आमाइउ ओम भी पुल्म देवा यदो dw trud कि सबस्केत्व ओम भा मजेवा यंदो आमाइでき Τा महत् है पुल्म के कंप एंड हें आम है इन आमोद्क ओम प्रम्मदेवायनमह ओत्रत्रेखो तप में होने वाले मेरे कष्ट दूर हो गए अर्थात, संपन्न हुआ मेरा तप ब्रम्मदेव, मेरे आराध्य, अन्ततहा आप आ ही गए मुझे दर्शन देने प्रतीत होता है, स्वामी का तब समाप्त हुआ हाँ, ब्रम्मदेव प्रकट हुए अब देखते हैं स्वामी को क्या बर्दान प्राप्त होता है पोत्रत्रेखो मैं तुम्हारी तपस्या से प्रसन्न हुआ प्रसन्न तो आपको होना ही था प्रम्मदेव अध्यन्त कठोर तब जो किया है मैंने अब आब आ ही गए हैं तो मेरी दो बाते सुनिए एक, इतने वर्षों के घोर तब का उचित परिणाम चाहिए मुझे और दो मुर्थ्य से मुक्ति अर्थात अमरत्व का वर्दान चाहिए मुझे उत्रत्रिक्ष अमरत्व का वर्दान देना तो स्रिष्टी के नियमों के विरुप्ध है ये मैं तुम्हें नहीं दे सकता अमरत्व के सिवाए अगर तुम्हें कोई और वर्दान चाहिए तो मांगो मुझे ग्याद था ग्याद था मुझे कि ऐसा ही कुछ कहेंगे आप कोई बात नहीं अमरत्व नहीं दे सकते आप तो उसके अतिरिक्त जो कुछ भी मैं मांगूंगा वो मुझे आवश्य देंगे ऐसा वचन दीजिए आप मैं वचन देता हूँ वच्ष मांगो क्या मांगना चाहते हैं वो पुना दो बाते हैं प्रह्मदेव दो वर्दान चाहिए मुझे आपसे एक प्रम्हांडी या बवंडर उत्पन न करने की शक्ती और दो इस अंसार की कोई भी विद्या कोई भी शक्ती मुझे एक शती न पहुचा सके स्मरंड रहे ब्रह्मदेव त्रिदेव की विद्या भी नहीं प्रह्मांडी अबवंडर ऐसी शक्ती का कहां परियोग करोगे तो इससे क्या लाब प्राप्त होगा तुम्हें प्रह्मदेव पुना दो बाते हैं एक अब और कोई प्रश्ण नहीं सुनना चाहता मैं और दो तो वचंदिया है आपने उसे पूर्ण कीजिए आप प्रह्मांडी अबवंडर अर्थात अथा शक्ती देदू इसे पुचंदिया है मैंने उसकी मर्यादा भी भंग नहीं कर सकता मैं इसे इसका इच्छित वर्दान तो देना ही होगा मुझे ताथास तो ताथास तो ताथास तो वर्दान आप कि यह शक्ति अब मेरे हाथों में आ गई है अब इसका इच्छानुसार प्रयोग करूंगा मैं अन्यवाद ब्रह्मदेव अन्यवाद प्रणाम स्वामी बधाई हो स्वामी आपका तब सफल हुआ स्वामी ब्रह्मदेव ने आपको बड़ान देही दिया स्वामी मैं न आपकी निष्टवान से विका हूँ कबसे यहाँ आपकी प्रतीक्षा मिस थी तू और आज मेरी प्रतीक्षा सफल हुई प्रभु मैं भी मैं भी प्रभू यह अकेली नहीं थी यहां मैं भी यहां प्रतीक्षा कर रही थी नहीं नहीं प्रभू स्वामी मैं प्रतीक्षा कर रही थी आपकी कपसे मैं भी थी यहां पर नहीं प्रभू मैं कर रही थी इस ऐस। बालकों के समान आपस में उलजना बंद करो तुम लोग अबी और बहुत कार्य करिया है हमें स्वामी कार्यों कैसा कार्यों? अब तो आपको वर्दान प्राफ्थ हो गया है और ये दंडबी और फिर कोई कार्यर क्यों करेंगे आप? हाँ स्वामी स्वामी आपके इस कार्य में तो बड़ी प्रसंदिता से साहिक बनेंगी हम ब्रम्हान की समराद की सहयोगी होंगी हम बहुत आनन्द आएगा हमें अब संपूर ब्रम्हान मेरी मस्थिल में होगा मेरी मस्थिल में होगा मुझे ज्यात थामत असुर प्रवित्ती ऐसी ही होती है उसने वर्दान भी मांगा तो ऐसे अहित कर उद्देश के लिए हां कार्थिके यह असुर सर्व प्रथम हमारी भक्ति कर हमसे वर्दान प्राप्त करते हैं और फिर उस वर्दान की शक्ती से विनाश का आरम करते हैं त्रिखोर भी यही करना चाहता था वो समस ब्रह्मान का अधिपती बनना चाहता था असुर राज्ट्र खोरके जेए असुर राज्ट्र खोरके जेए असुर राज्ट्र खोरके जेए मेरे असुरो दो बाते एक मिरहात में यह अपार्स चक्ति का स्त्रोच स्वयम ब्रह्मदेव द्वारातियां कया तंड अटो इस तंड की शक्ती से मैं अपने सभी विरोध्यों को प्रताडित और तंडित करूँगा ब्रह्मदेव का वर्दान प्राप्त है मुझे अब कोई भी हमारे मार्ग में बाधा नहीं बन सकता युद्र कैसा भी होगी मुझे हमारी ही होगी जो भी मेरे मार्ग में आएगा उसका बिनाच करूँगा मैं इस ब्रह्मान डिय अपवंडर से मत्यदेव को इतना अधिक विवश कर दूँगा कि वो मेरे समक्षाकर नतमस्तक हो जाए वो दुष्टसुर अपने वर्दान को शस्त्र बनाकर अपने समक्ष त्रिदेवों को विवश करना चाहता था अने तठिनायों के उपरांत ही व्यक्ति को वर्दान की प्राप्ति होती है उन्हें स्वयम को स्वभागे शाली समझना चाहिए और उसका सदुपयों करना चाहिए ना की दुरुपयों क्या परिदेशी है अजय है यद्यरी जादर म्विश करना चाहिए था करना चाहिए झाल झाल